हेलो गाइस, मैं हूं पप्पू। बहुत ही काफ़ी लंबे समयों के बाद आप सबके सामने आपका भाई हाजिर है और हाजिर है तो देख सकते हैं क्या लेकर के हाजिर है। गाइस यहाँ पर आप सबको दिख रहा होगा gatij urja aur sthitij urja। तो आज हम आपको आसानी से यह क्लियर करने वाले हैं कि किसी भी वस्तु में कौन सा ऊर्जा लग रहा है वो आपको आज समझ में आ जाएगा। मतलब ये कि आज हम आपको क्या बताने वाले हैं, gatij urja aur sthitij urja। तो आप आज के बाद देखते ही पहचान जाएंगे कि कौन से वस्तु में gatij urja लग रहा है और कौन से वस्तु में sthitij urja। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आसानी से आप गौर कीजिए, आप सबको आसानी से दिख रहा होगा sthitij urja, ठीक है, जिसे इंग्लिश में कहते हैं पोटेंशियल एनर्जी। तो आसानी से मैंने पहचानने के लिए क्या लिख रखा है कि जो ऊंचाई पर रुका हुआ होगा, मतलब जो वस्तु ऊंचाई पर रुका हुआ होगा तो वो में जो ऊर्जा लगेगा, उसमें जो ऊर्जा होगा वो sthitij urja होगा। यहाँ पर आप क्या देख पा रहे हैं कि जो ऊंचाई पर रुका हुआ होगा उसमें जो ऊर्जा लगेगा sthitij urja लगेगा। मैंने लिख रखा है घर में लगी बंद पंखा। भाई साहब जो छत में जो पंखा लगा होता है अगर वो बंद है तो उसमें जो ऊर्जा लगेगा ना, sthitij urja लगेगा, ठीक है। इसी तरह और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। मैंने लिख रखा है पानी टंकी में, हमारा जो पानी टंकी होता है अगर वो छत पर है या ऊंचाई पर है और रुका हुआ है, हवा में थोड़ी ना इधर उधर घूरता है, रुका ही हुआ रहता है, ठीक है। तो पानी टंकी में जो ऊर्जा लगेगा ना वो sthitij urja लगेगा। इसी तरह हमने आगे लिख रखा है हवाई जहाज। अगर हवाई जहाज ऊंचाई पर रुका हुआ है, हवाई जहाज कहाँ रहता है, ऊंचा पर ही रहता है, हवा में ही रहता है। तो अगर हवा में ही रुका हुआ है तो हवाई जहाज में जो ऊर्जा लगेगा वो आपको sthitij urja लगेगा। इसी तरह मैंने लिख रखा है पतंग, यानी अगर आसमान में पतंग रुका हुआ होगा तो आप समझिएगा कि पतंग में क्या लगेगा, sthitij urja। जी हाँ, एक ही बात याद रखिए कि ऊंचाई पर होगा और रुका हुआ होगा। जी हाँ साथ ही रुका हुआ होगा, ऊंचाई पर होगा और रुका हुआ होगा।
तो इसी तरह मैंने लिख रखा है छत में लगी सीढ़ी। छत में जो सीढ़ी लगा होता है, लकड़ी का या सीमेंट का कुछ भी का, वो ऊंचा पर ही होता है। तो ऊंचा पर है, रुका हुआ भी है, इसमें उसमें जो ऊर्जा लगेगा स्थितिज ऊर्जा लगेगा, ठीक है। इसके बाद आप ले सकते हैं कुर्सी। कुर्सी भी ज़मीन से थोड़ा सा ऊपर ही होता है, होता है तो उसमें भी क्या लगेगा, स्थितिज ऊर्जा। तो इसी तरह आप समझ सकते हैं टेबल, कार, बांस आदि। मतलब आप आसानी से याद रखिए कि जो भूमि से ऊपर होगा, थोड़ा सा भी अगर आपको ऊंचा होगा ना भूमि, थोड़ा सा भूमि से अगर उठा भी हुआ होगा ना, तो आप समझिएगा कि उसमें जो ऊर्जा लगेगा स्थितिज ऊर्जा लगेगा। मतलब अगर आप कुर्सी पर बैठे हुए हैं, तो अगर आप कुर्सी पर बैठे हुए हैं, अगर आप गिरते हैं तो आप में जो ऊर्जा लगेगा स्थितिज ऊर्जा लगेगा। बस उठा हुआ होना चाहिए और रुका हुआ होना चाहिए, ठीक है। तो स्थितिज ऊर्जा जो भी मैं अभी बताया हूँ आपको आसानी से अभी भी नहीं आया होगा। चलिए अब थोड़ा सा ध्यान दे लेते हैं हम गतिज ऊर्जा, तब आपको आसानी से आ जाएगा। यहाँ पर आप सब क्लियरली क्या देख पा रहे हैं, यहाँ पर आप सबको आसानी से दिख रहा होगा गतिज ऊर्जा, जिसे इंग्लिश में कहते हैं काइनेटिक एनर्जी। ओके, यहाँ पर मैंने पहचानने के लिए क्या लिख रखा है कि कोई भी चीज़ हिलता डोलता होगा, यानी कोई भी चीज़ जो वस्तुएं होंगे वो हिलता डोलता होगा, तो आप समझ लीजिएगा कि उसमें जो ऊर्जा लगेगा उसमें गतिज ऊर्जा लगेगा। एग्जाम्पल में मैंने लिख रखा है चलता हुआ पंखा। चलता हुआ पंखा जो है हमारा गतिज ऊर्जा का उदाहरण है। ये गतिज ऊर्जा का उदाहरण क्यों है? क्योंकि ये हिलता डोलता है। आप आसानी से समझ सकते हैं पंखा हिलता है डोलता है या नहीं, चलता है यानी हिलता डोलता है। तो गतिज ऊर्जा में एक ही चीज याद रखिए कि हिलेगा ही हिलेगा, यानी घूरेगा ही घूरेगा, ठीक है, चलेगा ही चलेगा। तो आप समझिएगा कि वो उसमें जो ऊर्जा लगेगा ना, गतिज ऊर्जा लगेगा, ठीक है। इसके बाद आप ले सकते हैं चलती हुई कार में और चलती हुई ट्रेन में, उड़ती हुई पतंग में। और गाइज यहाँ पर आप क्या देख पा रहे हैं, ये देख पा रहे हैं कि चलता हुआ पंखा। गाइज पंखा अगर हमारा छत में है तो भाई साहब वो ऊपर है, इसका मतलब जो पंखा है ना उसमें स्थितिज ऊर्जा भी लग रहा है, क्योंकि पंखा ऊपर भी है और नच भी रहा है, यानी घूर भी रहा है, यानी दोनों के दोनों लग रहे हैं इसमें, यानी हिल रहा है तो आप समझ रहे हैं गतिज ऊर्जा, और जो आसमान में रुका हुआ है तो उसको कह रहे हैं क्या, हम्म, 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 जो चल रहा है उसको गतिज कह रहे हैं, और जो आसमान में रुका हुआ है उसको क्या कह रहे हैं, स्थितिज ऊर्जा। तो भाई साहब यहाँ पर आसमान में भी है और आसमान में चल भी रहा है, तो पंखा हमारा घर में रहता है तो ऊपर ही रहता है, तो आसमान में है यानी छत में है तो यार वो चल भी रहा है और ऊपर भी है। इसका मतलब चलती हुई पंखा में जो हमारा ऊर्जा लगेगा उसमें दोनों के दोनों ऊर्जा लगेंगे, यानी गतिज ऊर्जा भी और स्थितिज ऊर्जा भी। और चलती हुई कार में, अब कार जो होता है, कार भी ज़मीन से थोड़ा सा ऊपर ही होता है, तो कार अगर चल रहा है स्पीड में तो हम कहेंगे उसमें गतिज ऊर्जा है, लेकिन भूमि से भाई साहब ऊपर ही है, इसका मतलब इसमें गतिज ऊर्जा भी है और स्थितिज ऊर्जा भी है। और इसी तरह देख सकते हैं ट्रेन हुई ट्रेन, उड़ती हुई पतंग, ये सभी में क्या लगेंगे? ये सभी में आपको गतिज ऊर्जा भी लगेंगे और स्थितिज ऊर्जा। लेकिन यहाँ पर मैंने लिख रखा है हेंगा। अगर आप गांव देहात से हैं तो हेंगा का नाम तो आपने सुना ही होगा। जो हेंगा देते हैं ना, जैसे धान रोप रोपते हैं तो उस वक्त हम लोग हेंगा देते हैं, तो वो हेंगा जो होता है भूमि में सटा हुआ रगड़ाता चलता है, तो हिलता डोलता है हेंगा, ज़मीन में सटा हुआ हिलता डोलता है, तो इसका मतलब हमारा जो हेंगा में जो ऊर्जा लगेगा ना, उसमें गतिज ऊर्जा लगेगा। इसी तरह झूला आप ले सकते हैं, झूला ऊपर हुआ ऊपर रहता है, भूमि से ऊपर रहता है झूला और हिलता डोलता भी है, तो झूला में जो ऊर्जा लगेगा ना, स्थितिज ऊर्जा भी लगेगा और गतिज ऊर्जा भी। तो आप यहाँ पर अभी अभी क्या देख पा रहे हैं? आसानी से आप यही देख पा रहे हैं कि कोई भी चीज़ अगर हिलता डोलता है तो उसमें जो ऊर्जा लगेगा वो गतिज ऊर्जा लगेगा, और कोई भी चीज़ आसमान में रुका हुआ होगा तो उसको हम कह रहे हैं स्थितिज ऊर्जा। लेकिन हवाई जहाज़ आपने देखा ही होगा, ऊपर भी रहता है और हिलता भी डोलता है, और हिलता डोलता भी है और ऊपर भी रहता है, इसका मतलब इसमें गतिज ऊर्जा भी है और स्थितिज ऊर्जा भी है। तो आपसे पूछ दिया जाता है कि हवाई जहाज़ में स्थितिज ऊर्जा लगता है या गतिज ऊर्जा, तो आप क्या दीजिएगा, आप बोल दीजिएगा दोनों। तो दोनों बोलिएगा तो दिक्कत लगेगा, तो आप आसानी से कह दीजिएगा कि हवाई जहाज़ में हमारा जो ऊर्जा लगता है वो यांत्रिक ऊर्जा लगता है। क्यों? क्योंकि जब गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा दोनों के दोनों जब भी होंगे तो आप उसे यांत्रिक ऊर्जा कह सकते हैं। ठीक है, वीडियो बहुत लंबा हो चुका है, आशा करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। गतिज में आप याद रखिए कि कोई चीज़ रफ्तार में होगा और स्थितिज में याद रखिए कि कोई चीज़ ऊंचा पर होगा, और ऊंचा पर भी होगा और रफ्तार में भी होगा, तो आप उसे कहिएगा यांत्रिक ऊर्जा। ठीक है, उसमें जो ऊर्जा लगेगा क्या लगेगा, यांत्रिक ऊर्जा। तो आशा करता हूं कि आपको हमारी दी हुई जानकारी से कुछ तो आ ही गया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो के लिए एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।